बिसम लेहर रह्माली रहीम असलाम वालेकुम नाजरीन आथेंटिक इनियन फूड रेसिपीज में आपका बहुत-बहुत खेर मगदम हैं कैडियां बाजार में बहुत आईवी हैं और कैडियों से बहुत से लोग अचार और मुरब्बे और जैम जेली पता नहीं बहुत सारी चीज़े बना रहें तो आज हम ऑथेंटिक तरीके से इसका गुरंबा बनाएंगे गुड अमबा गुड तो गुड को कहते हैं गुड और अभी तो गुड से ज़्यादा शकर का भी बनाने लगे हैं तो आज है री आज है पर अमबा याली के आम उन्हों का मिंच्चर तरीकों से बनाथे हैं तो वह वह दो तरीका हम आप के हार शेयर कर रहे हैं तोड़ी से पेली हो गई है नारं हो गई है और बाकी हाड़ वाली कहरियां भी है इसमें तोनों तराकी है और हमें लिए है यहाँ पर आफ केजी शकर और हाफ केजी दूल इसके चाढागो और के अकाला नमप यह एक टेबलिक भरके है चार पांच जये हैं ले शावंबर यह 1-2 भस दाल चिनी के पीसस लिए है और ह 14 इलाइची, और छे लांगे ली री और थोड़े से घी से हम क्या करएंगे इसको बगारेंगे पानी का यूजब भी करना है पानी तब ही हम यहां पर बनाना शुरू कर रहे हैं और आपको दिखाए नाजरीन यह कडाई हमने रख दी है फुड़ा यह बड़तन लेना है इसके लिए और एक टेबल स्पूर हमने यह देशी घी लिया है इसमें डाल देते हैं बहुत ज्यादागी का यूज नहीं करना है बस इ जब मेल्क हो जागा जलने लगेगा तब हम डाल देते हैं इसमें तालचीनी का फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा था है जब यह चटक जाए तालचीनी और लॉंग जाए पूट जाए मतब फूल जाए तब हम क्या करेंगे इसमें पानी डाल देगे पानी का यूज जाए जाए गया तो लिए एड़ जाए खड़क हो जाए गया और रूव चबाते नहीं याए अगर पानी डाल देते तो फिर सॉफ्ट हो जाती कहरी जो गुरंबा होता है वो कहरी उसमें बहुत अच्छी लगदिए तो यह हम पानी डाल देते हैं इसमें दैरमान रहीं अ पानी में जोश आने देते हैं और उसके बाद में गुड़ और शकर शामुदता रहेंगे परेदे हम कहरी डाल देते हैं फिर गुड़ और शकर डालते हैं और उसको पकने देते हैं वह जल्दी बन जाता है अब कहरी थोड़ी गल जाए बहुत ज्यादा में हल्की सी गल जाए उसके बाद में हम इसके पर शकर शामिल करेंगे और नमक भी शामिल करेंगे तो ढापके रखते हैं पांच मिनट बाद आपको दिखाते हैं बिस्मिल्ल्ला रमान जाहिए नादरीनी कहरी को पकते बें पांच मिनट हो गए हैं और बहुत अच्छी भाप आ गई अंदर और ये थोड़ी सी गल भी गई है अब क्या करते हम इसमें शकर और गुर का पानी चुटेगा और उसमें और अच्छे से पकेगा बिस्मिल्ला रमान वहीं एक गुड हमारा जो है सॉफ्ट वाला है इसके लिए मोटा मोटा ही रखाया ज्यादा बारिक नहीं किया है पांच मिनिट में ये मेल्ट हो जाएगा ज्यादा चलाना नियन कहीं कि हमारे जो पीसे से वो तूटेंगे इसको स्लोग करके और ऐसी छोड़ देते हैं नमक भी हमें अभी इस पर शामिल काड़ देते हैं अगर आप कम डालना है तो कम भी डाल सकते हैं आप में जो है गुड़ और शकर मेल्ट हो जाएगे फिर आपको दिखा दो नाजरीन ये गैस के फिलेम हमने फुल कर दी है और गुड़ और शकर जो है दोनों भी मेल्ट हो गए है और अच्छे से पक रहे है ये अब क्या करते हैं इसमें हमने थोड़ा सा नमक बचाया था दाल देते हैं नमक दाला था हमने आदा लेकिन अबैस लग रहा है कि और नमक की जुट है तो यह हमने फुल डाला है फोड़ी दर पकने देते हैं और उसके बाद में गैस की फ्लेम फॉफ कर देंगे क्योंकि यह जो है जिसमें चाशनी पतली दिख रही है न ये थंडी हो करने के बाद में गाड़ी हो जाएगा ना पतला नहीं रहेगा पानी भी बहुत कम डाला है कारी का पानी है अधाल चैनी का प्लेवर और लांग का प्लेवर बहुत अच्छा आता है इसमें अगर आप चाहो तो तो इलाइची पाउडर भी डाल सकते हो और प्राइफोर्स जो है पकते वे और पांच मेंट हो गए है और इसमें अभी तार आने लगा है यानि कि यह बन गई है अब फोड़े दिर में गाड़ी हो जाएगी अब लिक्या करते है में पर अभी इसकी प्लेम को आफ कर देते हैं और अगर आपको इसमें चाहिए तो साइट्रेक असड आपको चाहिए तो आप इसमें लाल मिच का पाउडर भी डाल सकते हैं लेकिन अभी मीठा ये बचों को पसंद इसलिए हमने मीठा ही बनाया है अभी यह गैस की फ्लेम को मौफ कर देते हैं और इसे निश में निकाल देते हैं अभी फोरन तो यह खाने के लायक नहीं है तो कैरिया जो है इसमें और अच्छे से मुरेगी और जो है यह कल तक जो है जब ठंडा हो जाएगा अच्छा और फिर जो है हम खाने के लिए देंगे तो बहुत अच्छा लगिगा आप टाइट कंटेनर में भरके रख सकते हैं कांच की बोटल में आप रखो तो ज्यादा कि बढतन जो है आपका अलिमोनियम का ये यालोह इका नहो आप इस बात का दिहान रखे। आपका बर्तन जो है वह स्टेल का ले लो या तो नॉनस्टिक ले लो या तो बल्टन हो जो उसमें क्या होता है कि यह अच्छा मान दे की खटी चीजहें को पकाने के लिए ऐसी बर टेस्टी बना है आप इसे घर में जरूर राइ करें अपने अपने चैनल में पहली बार आए है तो सब्सक्राइब करें अपनी बहुत सारी दौआ में मुझे याद रखें अपना बहुत सारा ख्याल रखें अलाहाफीज